सोलह वर्ष के dimple Kapadia ने इकतीस वर्ष के Rajesh Khanna के साथ शादी कर ली। ये शादी बॉलीवुड में बेहद चर्चा भरी रही। इनके एज डिफरेंस को लेकर बॉलीवुड और लोगों में बहुत सी चर्चाएं हुई, जैसे प्रियंका चोपड़ा और निक जोनस की हुई है, पर इन्होंने दुनिया की ना सोचते हुए एक दूसरे से शादी कर ली। पर शादी के थोड़े समय बाद ही इनका डिवोर्स हो गया, वह भी टीना मुनीम और sunny Deol की वजह से। तो दोस्तों चलो हम इनकी कहानी शुरू से शुरू करते हैं, कैसे इनमें प्यार हुआ, फिर शादी हुई और फिर डिवोर्स हो गया। उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को भी हिट कर देना ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके सबसे पहले। और अगर आप कोई भी बॉलीवुड की लव स्टोरी देखना चाहते हो तो मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों चलो शुरू करते हैं इनकी लव हेट स्टोरी। तो दोस्तों dimple को मिलने से पहले Rajesh Khanna एक मॉडल, फैशन डिजाइनर और एक्ट्रेस अंजू को डेट करते थे। ये दोनों पिछले सात साल से लिविंग रिलेशनशिप में रह रहे थे, पर Rajesh Khanna बहुत ही गुस्से वाले और मूडी होने के कारण इन दोनों में दरार आ गई। इन दोनों में झगड़े इतने बढ़ गए थे कि अगले सत्रह साल तक ये दोनों एक दूसरे से मिले भी नहीं। फिर Rajesh Khanna उस समय के बहुत ही बड़े सुपरस्टार बन गए। ये उस समय के हाईएस्ट पेड एक्टर भी थे। उस समय dimple Kapadia नई नई बॉलीवुड में एंटर हुई थी और dimple की पहली फिल्म बॉबी में ही Rajesh Khanna को dimple पसंद आ गई थी। Rajesh Khanna को dimple Kapadia बहुत ही अच्छी लगने लगी थी, पर उस समय dimple अपनी पहली फिल्म बॉबी के को स्टार ऋषि कपूर को डेट कर रही थी, पर बाद में dimple Kapadia और ऋषि कपूर का ब्रेकअप हो गया। उस समय dimple के फेवरेट एक्टर Rajesh Khanna हुआ करते थे और उन्हें Rajesh Khanna बहुत ही अच्छे लगते थे। और जब Rajesh Khanna को ये पता लगा कि dimple Kapadia का ब्रेकअप हो गया है तो उन्होंने बिना टाइम वेस्ट किए dimple को प्रपोज कर दिया। उन्होंने ये भी नहीं सोचा कि dimple अपनी टीन एज में है। Rajesh Khanna ने dimple Kapadia को सीधा शादी के लिए ही प्रपोज कर दिया और dimple Kapadia के Rajesh Khanna फेवरेट एक्टर होने के कारण dimple Kapadia भी बहुत खुश हुई और dimple ने खुशी-खुशी उनका प्रपोज एक्सेप्ट कर लिया। फिर इनकी शादी की डेट फिक्स हो गई और बॉलीवुड इंडस्ट्री के बड़े-बड़े स्टार वहां पर पहुंचे और सभी मीडिया पर्सन उनकी शादी कवर करने के लिए पहुंचे, क्योंकि वह उस समय की सबसे बड़े स्टार की शादी थी। पर वहां पर सबको सबसे हैरानी वाली बात उनकी एज डिफरेंस लगी, क्योंकि dimple सिर्फ सोलह साल की थी और राजेश dimple से पंद्रह साल बड़े थे। कई लोगों ने तो वहां पर यह भी कह दिया कि Rajesh Khanna dimple से शादी सिर्फ एक अटेंशन के लिए कर रहे हैं। इनकी शादी मार्च 1973 को हुई थी। इनकी शादी पर dimple Kapadia ने एक स्टेटमेंट भी दिया था। उन्होंने कहा था कि मैं राजेश से शादी करके बहुत ही खुश हूँ और राजेश के साथ आज मैं भी सुपरस्टार बन गई हूँ। Rajesh Khanna से शादी करना मेरा एक सपना था जो आज पूरा हो चुका है। उन्होंने जुहू मुंबई में बहुत ही बड़ी शादी की थी।
और अपने हनीमून के लिए वे यूरोप गए थे। और जब dimple Kapadia का सिक्सटीन्थ बर्थडे था, तब भी Rajesh Khanna ने बहुत ही बड़ी पार्टी रखी थी और सभी बॉलीवुड स्टार वहां पर पहुंचे थे। इसके बाद dimple Kapadia ने इंडस्ट्री को छोड़ दिया, क्योंकि Rajesh Khanna के घर वाले नहीं चाहते थे कि dimple इंडस्ट्री में काम करे। पर dimple का ये कहना है कि Rajesh Khanna ने मुझे कभी भी फोर्स नहीं किया इंडस्ट्री छोड़ने के लिए, मैंने इंडस्ट्री को अपनी मर्जी से छोड़ा है। फिर इसके बाद Rajesh Khanna की सभी मूवीज फ्लॉप होने लगी और Rajesh Khanna ये ना सह पाए। वह बात बात पर गुस्सा हो जाते और बहुत ही शराब पीने लगे और इन दोनों में झगड़े भी बढ़ने लगे और इनके रिश्ते में दरार पड़नी शुरू हो गई। पर dimple Kapadia ने Rajesh Khanna का साथ नहीं छोड़ा, वह उनके टफ टाइम में भी उनके साथ रही। पर Rajesh Khanna उस समय की बहुत ही बड़ी एक्टर टीना मुनीम के प्यार में पड़ गए। टीना और राजेश एक साथ 11 फिल्म में काम कर चुके थे और राजेश की शादीशुदा होने के कारण भी टीना अपने आप को ना रोक सकी और ये दोनों एक रिलेशनशिप में आ गए। इस रिलेशनशिप की चर्चा चारों ओर होने लगी और ये बात dimple Kapadia के पास भी पहुंच गई। फिर 1984 में dimple राजेश को छोड़कर चली गई। उसके बाद उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा है कि राजेश से शादी करना मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा गलत काम था। मैंने राजेश से शादी करके बहुत ही बड़ी गलती कर ली। ये दोनों अलग तो हो गए पर इन दोनों ने डिवोर्स नहीं लिया, क्योंकि Rajesh Khanna का ये मानना था कि अगर हम दोनों डिवोर्स ले लेंगे तो हमारी बेटियां ट्विंकल और रिंकी खन्ना पे बहुत ही बुरा असर पड़ेगा। Rajesh Khanna अपनी बेटियों के बहुत ही क्लोज थे, पर Rajesh Khanna ने ये पब्लिकली एडमिट किया है कि dimple से शादी करने का मेरा एक ही मकसद था और वह था अपनी एक्स अंजू को भूलना, और टीना से रिलेशनशिप में आने का मेरा ये मकसद था कि मैं अपनी सारी पेन को भूल चुका हूँ। मतलब टीना से मिलने के बाद मुझे कोई भी दुख दर्द महसूस नहीं हुआ। dimple के साथ शादी करने के बाद मेरे जख्म तो भर गए थे, पर टीना ने उन जख्मों पर मलहम की तरह काम किया है। पर कुछ समय बाद टीना भी राजेश को छोड़कर चली गई। एक साल के बाद dimple और राजेश फिर से मिले और इन दोनों में रिश्ते अच्छे होने लगे। भले ही ये एक साथ नहीं रहते थे पर एक साथ दिखाई देने लगे। कोई भी रैली होती या इवेंट होता तो ये एक साथ दिखाई देते। और उस समय Rajesh Khanna ये भी कहते हुए दिखाई देने लगे कि मैं अभी भी अपनी वाइफ dimple को बहुत ही प्यार करता हूँ। इन दोनों के साथ में रहने की वजह sunny Deol भी बने, क्योंकि dimple Kapadia और sunny Deol एक दूसरे को पसंद करने लगे थे। पर राजेश और dimple में भी सब कुछ अच्छा चलने लगा। इवन के राजेश की मृत्यु से पहले भी dimple वहां पर थी। उन्होंने राजेश का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखा। 18 जुलाई 2012 को Rajesh Khanna की मृत्यु हो गई। इस समय बॉलीवुड इंडस्ट्री को भी बहुत ही बड़ा लॉस हुआ था।
और उनके मरने के बाद dimple Kapadia ने एक इंटरव्यू में कहा था कि मुझे अभी भी नहीं लगते कि राजेश कहीं गए हैं, वह हमारे आसपास ही हैं। इसके बाद dimple और sunny Deol का प्यार साफ झलकने लगा। ये अक्सर ही एक साथ दिखाई देने लगे। sunny Deol पहले से ही शादीशुदा थे और अमृता सिंह को डेट कर रहे थे। फिर उन्होंने dimple Kapadia के लिए अमृता सिंह को छोड़ दिया, पर sunny Deol की वाइफ पूजा देओल ने उन्हें डिवोर्स नहीं दिया। sunny Deol की 1983 को आई फिल्म बेताब से उन्होंने बॉलीवुड में डेब्यू किया। इस फिल्म में इनकी को स्टार थी अमृता सिंह। ये फिल्म सुपर डुपर हिट हुई और इनकी ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री लोगों को पसंद आने लगी। फिर ये दोनों रिलेशनशिप में आ गए और ऑफ स्क्रीन भी इनका रोमांस दिखने लगा। बहुत सी लड़कियों का sunny Deol पर क्रश हो गया, पर फिर एक न्यूज आई जिससे सबका दिल टूट गया कि sunny Deol ने लंदन की एक गर्ल पूजा से शादी कर ली है। ये खबर सुन के अमृता सिंह और sunny Deol में झगड़े बढ़ने लगे। फिर अमृता सिंह sunny Deol को छोड़कर चली गई और सैफ अली खान से शादी कर ली और फिर sunny Deol dimple Kapadia को पसंद करने लगे। इन दोनों ने साथ में बहुत सी फिल्मों में काम किया था। उस समय सभी मैगजीन और न्यूज़पेपर में इनके अफेयर के किस्से आने लगे। इन किस्सों की वजह यह भी थी कि ये दोनों शादीशुदा थे। dimple उस समय Rajesh Khanna के साथ लीगली मैरिड थी। ये दोनों रहते तो अलग थे पर इनका डिवोर्स नहीं हुआ था, इसीलिए इन दोनों ने अपने रिलेशनशिप को छुपा कर रखा। इन्होंने कभी भी पब्लिकली एडमिट नहीं किया अपने रिलेशनशिप को। पर इसके बाद sunny Deol की एक्स गर्लफ्रेंड अमृता सिंह ने सारे राज खोल दिए। उसने बताया कि ये दोनों रिलेशनशिप में हैं। उन्होंने ये कहा कि मैं सोचती हूँ कि dimple के हाथ केक लग गया है और वह उसे खा रही है, उसके पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है, वह जो चाहती थी उसे मिल गया है। तो दोस्तों, इस स्टेटमेंट में आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करना। ये स्टेटमेंट देते हुए अमृता सिंह ने dimple का नाम तो नहीं लिया, पर इनडायरेक्ट वे से वह dimple Kapadia को ये सब कह रही थी और dimple के साथ साथ उनकी बेटियां भी sunny के काफी क्लोज आ गई थी। उन्होंने sunny Deol को छोटे पापा भी कहना शुरू कर दिया था और 2009 में dimple की बहन सिंपल कपाड़िया की मृत्यु हो गई थी। उस समय भी sunny Deol dimple Kapadia के पास पहुंचे और उन्हें हौसला दिया। इस बात से भी सभी को पता चल गया था कि इनके बीच कुछ तो है। इसके बाद ये न्यूज उड़ने लगी कि dimple Kapadia और sunny Deol ने शादी भी कर ली है। इवन के कई पार्टीज में sunny Deol ने dimple Kapadia को वाइफ कहकर भी बुलाया है। जैसे कि sunny Deol के पिता Dharmendra ने Hema Malini से शादी कर ली बिना अपनी पहली पत्नी parkash Kaur को डिवोर्स दिए। ऐसे ही sunny Deol पूजा देओल को डिवोर्स नहीं देना चाहते थे, पर पूजा देओल अपने दोनों बेटों के साथ sunny Deol का घर छोड़कर चली गई, पर sunny Deol ने dimple Kapadia को नहीं छोड़ा। इसके बाद इन दोनों ने डिसाइड किया कि ये अपने अफेयर को सीक्रेट रखेंगे। इतने लंबे अफेयर के बाद भी ये कभी-कभी साथ में देखे जाते हैं। 2000 सतारह में मोनाको में इनकी एक वीडियो वायरल हुई थी। ये वीडियो आप ऑन स्क्रीन देख रहे होंगे। इस वीडियो में इनका प्यार साफ झलक रहा है। ये एक दूसरे का हाथ पकड़कर बैठे हुए हैं। तो दोस्तों, ये थी इनकी स्टोरी। और अगर आप sunny Deol के पिता Dharmendra की पूरी लाइफ स्टोरी और लव स्टोरी देखना चाहते हैं तो वह आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना और ऐसी और वीडियो के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं ऐसी और वीडियो के साथ।